हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Micromax I N two C Android mobile phone में face unlock को आप कैसे डिसेबल कर सकते हैं इस सेटिंग को। तो चलिए यहाँ पर जो है मैं आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ, तो वीडियो को आखिर तक ध्यान से ज़रूर देखें। तो चलिए यहाँ पर जो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो आपको यहाँ पर नीचे की साइड में सिक्योरिटी का ये ऑप्शन मिलेगा। सिक्योरिटी पे आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद आपको सिक्योरिटी के इस पेज में नीचे की साइड में आना है और यहाँ पर आपको जो है face unlock का यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको इसे सेलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपने जो भी कोई स्क्रीन लॉक लगा रखा है अपने मोबाइल फ़ोन पे, उसे आपको यहाँ पे एंटर करना है और यहाँ पर जो है आपको ये वाला face unlock का पेज आ जाएगा। इस face unlock के पेज में आपको नीचे की साइड आना है। यहाँ पर आपको ये देख सकते हैं लिखा हुआ आ रहा है delete face data. Delete face data पे आपको इसे सिलेक्ट करना है और यहाँ पर जो है एक बार फिर से जो है इसे डिलीट के ऑप्शन पे एक बार सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि हमारा जो face unlock यहाँ पे लगा हुआ था वो यहाँ से डिसेबल हो चुका है। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने Micromax I N two C Android mobile phone में face unlock सेटिंग को आप जो है डिसेबल कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको ये सेटिंग जो है आपके मोबाइल फ़ोन ने फ़ोन में ढूंढने में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं आपको इसका एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ। आपको अपने फ़ोन में सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च सेटिंग का ये वाला ऑप्शन नज़र आता है, इसे आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है face unlock. तो यहाँ पर जो है ये देखिए मैंने जैसे फेस यहाँ पे लिखा है तो यहाँ पे नीचे की साइड में ऑप्शन शो हो गया face unlock, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो आपका फ़ोन जो है आपको जो है डायरेक्टली face unlock की सेटिंग में यहाँ पे लेके आ जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे ये हाईलाइट हो रहा है मेरा face unlock ब्लू कलर में। ठीक है, तो इस तरीके से आपको मैंने ये दूसरा तरीका भी बता दिया है कि आप जो है face unlock सेटिंग को आप कैसे ढूंढ सकते हैं ईजिली और डायरेक्टली इस सेटिंग में आ सकते हैं। ठीक है, और इस तरीके से आप जो है face unlock सेटिंग को आप जो है डिसेबल कर सकते हैं अपने Micromax I N two C Android mobile phone से।